Hello and welcome to Amy Crazy tadka. मेरा नाम है अमृता। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिलते रहते हैं, वो भी रोज़। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों आज मैं आपके साथ में एक ऐसी ज़बरदस्त रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपको joint pain से तुरंत ही राहत दिलाएगी। हड्डियों में होने वाला कोई भी दर्द हो, चाहे वो अपने घुटनों का दर्द हो, कमर का दर्द हो, चाहे कितना ही पुराना दर्द ही क्यों ना हो, चाहे वेन्स की तकलीफ क्यों ना हो, वेरिक्योज वेन्स की प्रॉब्लम ही क्यों ना हो, तो आज मैं आपके साथ में एक ऐसे मेडिसिनल पत्ते के बारे में जानकारी शेयर करने वाली हूँ दोस्तों, जो कि कई बड़े बड़े बीमारियों की दवा है। इसे देखकर ही आप समझ गए होंगे कि मैं किस पत्ते की बात कर रही हूँ दोस्तों। ये है तेज पत्ता। ज़्यादातर ये तेज पत्ता हम सभी के किचन में अवेलेबल होता ही है। खाने के स्वाद को और सुगंध को बढ़ाने के लिए तेज पत्ते का इस्तेमाल हम करते हैं। आयुर्वेद में भी बे लीफ का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। तेज पत्ता हमारे हेल्थ के लिए तो फायदेमंद है ही है दोस्तों, साथ ही साथ हमारे बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ये फायदेमंद है। यदि बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं और डैंड्रफ की परेशानी या जू लीक की परेशानी है, तब भी आप तेज पत्ते का तेल आप कुछ दिन लगा लें, बाल झड़ने का ये जो प्रॉब्लम है ना बिल्कुल आपका सॉल्व हो जाएगा। उसी तरीके से आपके हड्डियों में यदि तकलीफ हो है, दर्द है, घुटनों में तकलीफ है, कमर में दर्द है, चाहे फिर आपके नसों में ब्लॉकेज की परेशानी क्यों ना हो, या फिर नसों में सूजन या नसों में कमजोरी है, तो तेज पत्ते के तेल से आप मालिश करें, तुरंत ही जो तकलीफ है आपकी दूर हो जाएगी, नसों की कमजोरी दूर हो जाएगी, नसों की सूजन भी आपकी कम हो जाएगी, वेरिकोज वेन्स की शिकायत है तो वो भी आपकी कम हो जाएगी। यदि आपके घुटनों में दर्द है, कमर में दर्द है, चाहे कितना ही पुराना दर्द क्यों ना हो, इस तेल से आप मालिश करना शुरू कर दें। मालिश तो करें ही दोस्तों, साथ ही साथ आप तेज पत्ते की चाय बनाकर ज़रूर पिएं। तो ये सारी चीज़ें आपको कैसे करना है, कब करना है, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ दोस्तों। लेकिन उससे पहले वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो आपको कम से कम चार से पाँच बे लीफ की पत्तियों को इस तरीके से तोड़ लेना है। आप मेरी तरह हाथों से भी इस तरीके से तोड़ सकते हैं या फिर आप कट भी कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि तेज पत्ते का तेल आपको कैसे बनाना है। ये तेल आपको गठिया अर्थराइटिस से तुरंत ही आराम दिलाएगा। आजकल आपने देखा होगा दोस्तों कि जोड़ों का दर्द जो है ना आम बात हो गई है, हर किसी को तकलीफ होनी शुरू हो गई है, चाहे वो बड़े बुजुर्ग ही क्यों ना हो, चाहे वो यंगस्टर्स ही क्यों ना हो। ये तेल जो है सभी एज ग्रुप के लिए बहुत ही फायदेमंद है। मांसपेशियों की यदि अकड़न हो जाती है तब भी आप इस तेल को लगा सकते हैं, और जब बच्चों को खांसी सर्दी हो जाती है ना तब भी आप इस तेल को उनकी छाती पर लगाएं दोस्तों, कफ की जो शिकायत है वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। आप इस तेल को बनाने के लिए आप चाहे सरसों का तेल ले सकते हैं, आप चाहे तो नारियल का तेल ले सकते हैं, आप तिल का तेल भी ले सकते हैं। तिल का जो तेल होता है ना दोस्तों, ये आपके जोड़ों के दर्द के लिए, मसल्स की अकड़न के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो आज मैंने इस ऑयल को बनाने के लिए मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल करा है। आप ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं, बादाम का तेल भी ले सकते हैं, जो भी तेल आपके पास, नारियल का तेल भी ले सकते हैं, जो भी तेल आपके पास अवेलेबल है इस वक्त वो तेल आप ले सकते हैं। अब इस तेल को हम पकाने वाले दोस्तों, कैसे पकाने वाले हैं, हम इसे डायरेक्ट हीट नहीं देने वाले हैं, हम हम जो है इनडायरेक्ट हीट देने वाले हैं, यानी कि हम डबल बॉयलर का मेथड इस्तेमाल करेंगे इस तेल को पकाने के लिए, ताकि तेज पत्ते के सभी पोषक तत्व इस तेल में आ जाए। अभी इसमें हम एक और चीज़ ऐड करने वाले हैं और ये गजब की चीज़ जो है ना हमारे दर्द को खींचने का काम करेगी, और वो चीज़ है सौंठ पाउडर, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। सौंठ क्या होता है दोस्तों, अदरक का सूखा रूप होता है। अदरक को सुखा कर सौंठ बनाया जाता है और उसी सौंठ को पीस कर उसका पाउडर बनाया जाता है। सौंठ पाउडर जो है वो दर्द निवारक होती है, वात, पित्त और कफ को भी शांत करने का काम करती है सौंठ। जोड़ों के दर्द को, जोड़ों की तकलीफ को, मांसपेशियों के ऐंठन को खींचने का काम करती है सौंठ। सौंठ हमारे हेल्थ के लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद है ये सभी तो आप जानते ही होंगे दोस्तों, लेकिन जब हम इसका तेल में इस्तेमाल करते हैं तो ये दुगना बेनिफिट हमें करता है, हमारे दर्द को खींचने का काम करता है, पेन किलर की तरह काम करता है सौंठ पाउडर। और आप इसे ऐसे भी ट्राई कर सकते हैं, जब आपको सर दर्द होता है ना, तो आप ये जो तेल हम बना रहे हैं सौंठ पाउडर और तेज पत्ते वाला तेल, आप अपने माथे पर लगा लें, सिर दर्द तुरंत ही आपका ठीक हो जाएगा। माइग्रेन तक की आपकी परेशानी जो है वो ठीक हो जाएगी, इतना ज़्यादा ये तेल फायदेमंद है। साथ ही यदि आपको, आपके बच्चों को कफ की यदि परेशानी है तो सीने में इस तेल को आप लगा सकते हैं। अब इस तेल को हम पकाएंगे डबल बॉयलर मेथड का यूज़ करके। एक पतीले में एक गिलास पानी मैंने रख दिया है, इस पानी को गर्म होने देंगे। उसके बाद जो हमने तेल एक कटोरी में निकाला है ना, उसमें अपने डाला है सौंठ पाउडर और तेज पत्ता, बस उसी कटोरी को इसमें हम रख देंगे। पानी अच्छा गर्म हो चुका है, इस कटोरी को भी मैंने रख दिया है। कम से कम तीन से चार मिनट आप ऐसे इसे गर्म करें बिल्कुल लो फ्लेम पर। उससे होगा ये कि तेज पत्ता और सौंठ पाउडर के सारे ही पोषक तत्व इस तेल में आ जाएंगे और ये हमारा फिर तैयार होगा सौंठ का और तेज पत्ते का तेल, जो कि आपको पुराने से पुराने घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द, कमर दर्द से आपको राहत दिलाएगा। तीन से चार मिनट अच्छी तरीके से गर्म करने के बाद ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब आप इसे यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर भी आपको तकलीफ़ है, दर्द है, वहाँ पर आप इसे मालिश करें। आप चाहे तो इस तेल को छान भी सकते हैं या बिना छाने भी आप इस तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी तो तेल हमने ताज़ा ताज़ा बनाया है, अगर आपका तेल बाद में ठंडा हो जाता है और फिर आपको लगाना है तब आप क्या करेंगे, फिर से दोबारा से सेम मेथड का इस्तेमाल करके आप तेल को गर्म करें और फिर लगाएं। और फिर उस तेल से आप जहाँ पर भी मालिश करना चाहें, कभी कभार क्या होता है कि हमारी कलाई पे दर्द हो जाता है, उंगलियों की हड्डियों में दर्द रहता है, आप वहाँ पर मालिश करें। कभी कभार क्या होता है कि कई लोगों को एड़ियों में भी दर्द होता है, तो वहाँ पर भी आप इस तेल से मालिश कर सकते हैं। इवन वेरिक्योज वेन्स की यदि परेशानी है ना आपको, तो इस तेल से आप नसों पर, अपने वेरिक्योज वेन्स पर भी आप मालिश करें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो ये तेज पत्ते का तेल बहुत ही मैजिकल है। उसके अलावा आपको तेज पत्ते का पानी यानी कि तेज पत्ते की चाय आपको ज़रूर पीनी चाहिए। तेज पत्ते की चाय बनाने से पहले आप तेज पत्ते को धोए ज़रूर, क्योंकि इसमें धूल वगैरह लगा हुआ रहता है जो कि हम पियेंगे तो ये हमारे पेट में जाएगा, इसीलिए आप इसे धोए ज़रूर। कम से कम दो बार साफ पानी से आप इसे धोएं। ये तेज पत्ते का पानी हड्डियों की अकड़न जकड़न को ठीक करता है। कई बार आपने नोटिस किया होगा कि सीढ़ी चढ़ते उतरते वक्त हमें हड्डियों में तकलीफ होती है, दर्द दर्द होता है, तो उससे भी आपको आराम मिलेगा। एक ग्लास पानी में आप तीन से चार तेज पत्ते ले लीजिए और आधा चम्मच अजवाइन आप ले लीजिए। अजवाइन भी दर्द निवारक का काम करती है। अगर आप तेज पत्ते के इस पानी को हल्का मीठा करना चाहते हैं तो आप इसमें एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का मिला सकते हैं। अगर आपको शुगर है, डायबिटीज़ है, तो आप गुड़ को ना मिलाएं, बस ऐसे ही आप तेज पत्ता और अजवाइन का पानी बना लें। अब इस पानी को आप कम से कम आठ से दस मिनट उबालें लो से मीडियम फ्लेम पर, ताकि अजवाइन और तेज पत्ते के सारे ही पोषक तत्व इस पानी में आ जाए। आप इस ड्रिंक को सुबह सुबह खाली पेट पी ले तब तो बहुत अच्छा है। मान लीजिए सुबह भूल जाता है, टाइम आपको उतना नहीं मिलता है, तब आप क्या करेंगे कि आप इस ड्रिंक को शाम में भी पी सकते हैं। आप इस ड्रिंक को सोते सोने के पहले भी पी सकते हैं, यानी कि रात को भी आप इसे पी सकते हैं। बस एक चीज़ का आप ध्यान रखें कि इसका सेवन आप गरम-गरम ही करें। आपको बिल्कुल सिप ले लेकर गरम-गरम इसका सेवन करना है। जिस तरीके से आप चाय कॉफ़ी पीते हैं ना, गरम-गरम सिप ले लेकर, उसी तरीके से आपको इसका सेवन भी करना है। आपकी इम्यूनिटी भी इससे स्ट्रांग होगी और साथ ही शरीर अगर अंदर से स्वस्थ होता है ना दोस्तों, तो छोटी मोटी बीमारियाँ तो आपको छूने ही नहीं पाएगी। आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ाएगा। साथ ही साथ जो डायबिटिक पेशेंट है ना, वो भी इसका सेवन ज़रूर करें। और साथ ही जिन्हें हाई बी पी की परेशानी है वो भी इस ड्रिंक को ज़रूर पिए, बी पी आपका कंट्रोल में रहेगा। आठ से दस मिनट बाद आप इसे छान लीजिए, अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। आप देख सकते हैं कि पानी का कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है, यानी कि सारे ही पोषक तत्व तेज पत्ता और अजवाइन के इसमें आ गए हैं। ये एक ड्रिंक आपको कई बीमारियों से बचाएगा, आपको बीमारियों से लड़ने की ताकत आती है आपके शरीर में यदि आप इसका सेवन करते हैं तो। साथ ही यदि आप तेज पत्ते के इस पानी का सेवन करते हैं तो अल्जाइमर की बीमारी यानी कि जो भूलने की बीमारी होती है ना, उससे भी आप बचे रहते हैं। ये ड्रिंक आपके डाइजेशन को भी इम्प्रूव करेगा। तो आप भी दोस्तों इस तेज पत्ते वाले तेल को आप ज़रूर घर पर बनाएं। बड़े बुजुर्ग हैं घर पे तो उन्हें इस तेल को बना कर दें, उन्हें बहुत फ़ायदा करेगा। साथ ही साथ इस ड्रिंक को भी आप ज़रूर पिए, अपने घर वालों को दें, जिससे कि इसका मैक्सिमम बेनिफिट आपको मिल सके। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।